नमस्कार साथियों, जितना डर एक मनुष्य को मृत्यु का होता है, अगर इतना ही डर उसके अंदर नासमझी का हो, अज्ञान का हो, तो उसका ना कि जीवन ही सफल हो, मृत्यु भी सफल हो जाए। ऐसा हमारे शास्त्रों में लिखा है। इसी ज्ञान के साथ मैं हूं आपके साथ डॉक्टर दिलीप, और मीन राशि वालों के लिए, मीन राशि के जातकों के लिए, आपके लिए एक बहुत ही विशेष वीडियो लेकर हाजिर हुआ हूं। अगला महीना जो कि मई का महीना है, एक तरह से नई साल की शुरुआत हो चुकी है सूर्य के परिवर्तन से। वहां सूर्य ने परिवर्तन किया तेरह तारीख को, और वहां इजराइल और ईरान के बीच में युद्ध, कहीं ना कहीं ऐसा लगता है कि शुरुआत हुई है, एक नए युग की शुरुआत हो रही है। इससे पहले भी मैंने पिछले महीने जो सूर्य के वीडियो बनाए, जो महीनों के वीडियो में बनाए, तो बारह के बारह वीडियो में इस बारे में मैंने कहा था कि भाई बहुत उतर चढ़ाव होगा, युद्ध वगैरह ये सब होने वाले हैं, अभी भी होने वाले हैं। खैर हमारा जो मेन फोकस है वो है कि आपकी लाइफ में ये क्या लेकर आएगा। अब जो परिवर्तन आ रहे हैं, बहुत बड़े बड़े परिवर्तन हो रहे हैं, जैसे कि गुरु का परिवर्तन, इसका वीडियो आपने देखा होगा जो आया है वृषभ राशि में, ये इस साल का सबसे बड़ा परिवर्तन है। बारह साल बाद ऐसा हो रहा है। इससे पहले दो हज़ार बारह में गुरु थे, आपके तृतीय भाव में आ चुके हैं स्वर्ण मूर्ति के रूप में। स्वर्ण मूर्ति क्यों है? क्योंकि जिस दिन गुरु आएंगे वृषभ राशि में, उस दिन चंद्रमा मकर राशि में होंगे। चूंकि आपकी मीन राशि है, इसका मतलब आपका चंद्रमा मीन राशि में है। तो अगर मीन राशि से हम मकर तक गिनते हैं तो एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस ग्यारह आता है। और शास्त्रों के अनुसार अगर आपके जन्म के चंद्रमा से जिस दिन ग्रह का गोचर स्टार्ट होता है वहां तक जाने में जो चंद्रमा उस दिन है ग्यारह तक का है, तो हम उसको स्वर्ण मूर्ति बोलते हैं। एक छह या ग्यारह तक का जो डिस्टेंस है तो हमको स्वर्ण मूर्ति बोलते हैं। तो स्वर्ण मूर्ति गुरु क्या लेकर आए, इसके बारे में बात करेंगे। दूसरी तरफ राहु के साथ जो मंगल का मिलन हो रहा है, बहुत महत्वपूर्ण है ये। सभी लोग जानते हैं कि जो मीन राशि है वो जल की राशि है। मीन मछली, जल, बड़ा जल, समुद्र, और वहां पर राहु और मंगल मिल रहे हैं। इससे पहले मंगल किसके साथ थे? शनि के साथ। वायु तत्व की राशि में अग्नि भड़की, दुनिया में भी भड़की, लोगों की लाइफ में भी भड़की। दुनिया में ज्यादा दिखता है कि कहीं ना कहीं होता ही है, जैसे रशिया में हुआ, कहीं भी हुआ। आपको भी थोड़ा बहुत फैमिली लाइफ में लॉसेस का होना, थोड़ा अग्नि का एहसास आपने जरूर किया होगा जीवन में। अब जल के अंदर अग्नि आ रही है, समुद्र के अंदर अग्नि आ रही है, तो मन में उद्वेग का उठना, ये सब पारिवारिक रूप पर आ, गुस्से का होना, और वर्ल्ड लेवल पर आप देखोगे कि समुद्रों में युद्ध होंगे, समुद्रों के रास्ते युद्ध होंगे, कहीं ना कहीं जल का बड़ा इंपॉर्टेंट होने वाला है। इसके साथ साथ शनि तो खैर ऐसे ही है, शनि का तो वही परिवर्तन रहेगा। बुध की बात करें तो बड़े तेजी से बदलेंगे, दस तारीख तक यहाँ नीच के रहेंगे, इसके बाद मेष में चले जाएंगे, अग्नि की राशि में जाएंगे, और मेष में ये रहने वाले हैं आपके इकतीस तक, फिर काफी लंबे समय रहेंगे। तो इस महीने आप इनको यहाँ पे ले सकते हैं। ये बुध का आपका परिवर्तन हो गया, ये ग्रह हो गए आपके। अब अब आ जाते हैं रिजल्ट पे। केतु उसी तरह आपके सप्तम में है, राहु आपके बैठे हुए हैं आपके पहले भाव में। तो सबसे पहले शुरुआत कर देते हैं स्वास्थ्य से। चलिए शुरुआत करते हैं कि भाई हेल्थ कैसा रहेगा, या फिर हम कह सकते हैं ये राहु मंगल का जो योग है ये क्या कर रहा है, क्योंकि पहला भाव ही मेनली स्वास्थ्य को दिखाता है। पहले भाव का स्वामी तृतीय भाव में चला जाएगा। ये कहता है कि तृतीय भाव में जो स्वामी जाता है पहले भाव का, ये स्वास्थ्य में ये कहता है उतार चढ़ाव तो दिखाता है, पर साथ में इम्यूनिटी भी देता है आपको, ये ये चीज देता है, मतलब बीच का हम इसको अंक देंगे। यहाँ पर राहु बैठे हैं, मंगल आए हुए हैं। मंगल आपके भाग्य के स्वामी है। भाग्य के स्वामी का आपके पहले ही राशि में आना ये स्वास्थ्य के लिए अच्छा है। राहु भी कोई बुरे नहीं है, मीन राशि में कोई बुरे नहीं है, पर हाँ ये आपको थोड़ा सा एक्स्ट्रा एम्बिशन दे सकते हैं। बी पी वगैरह की कोई डिजीज है, ब्लड से रिलेटेड अगर कोई दिक्कत है तो वो तो बढ़ सकती है, अदरवाइज ठीक है। यहाँ पर दस तारीख तक बुध जो है आपके नीच के रहेंगे, राहु के साथ में रहेंगे, तो न्यूरोलॉजिकल डिजीज अगर किसी की है तो उसको ध्यान रखना है, त्वचा की डिजीज है तो ध्यान रखना है। अदरवाइज दस के बाद फिर बुध यहाँ से निकल कर यहाँ जाएंगे तो फिर चीजें बेहतर होती दिखाई पड़ती हैं। स्वास्थ्य के मामले में इस महीने को हम ठीक ठीक ही कहेंगे। वहीं ये राहु मंगल जो है मन में उद्वेग उत्पन्न करेंगे। देखिए दुनिया में जैसे समुंदर है, है ना, जल तत्व, आपके शरीर में क्या है, कफ है, ब्लड है, वहां पर जल तत्व है ना आपका, तो वहां पर थोड़ा उथल पथल ये मचा सकते हैं। किसी को इस चीज की दिक्कत पहले से है तो थोड़ा ध्यान रखना है। मंगल गुस्सा है तो एंगर लाने की कोशिश करेंगे, धैर्यता से आपको काम लेना है। वैसे मीन राशि वाले काफी धैर्यपूर्ण व्यक्ति होते हैं, philosophical blend of the mind उनका होता है। ये मंगल भाग्य को भी आपके मन में लेके आएंगे, भाग्य भी आपका साथ देगा, बस आपको थोड़ा गुस्से वगैरह से बचना। अब करियर पे बात आ जाए तो करियर का स्वामी जो है उसी का ही परिवर्तन हो रहा है, गुरु का, जो आपकी कुंडली की जान है। आपकी कुंडली की जान कौन है? गुरु है। स्वर्ण मूर्ति होकर तृतीय भाव में आ रहे हैं। स्वर्ण मूर्ति मतलब हंड्रेड परसेंट कह सकते हो, उससे भी ऊपर कह सकते हो। ये सिंबोलिज्म है कि शुभता है उनके अंदर, भले ही तृतीय भाव में आ रहे हैं। तो गुरु की शुभ दृष्टि कौन सी? पांचवी और नौवीं, एक दो तीन चार पांच, शादी विवाह, रिश्ते, व्यापार, बिजनेस, इन सब के लिए बहुत बढ़िया। सातवीं दृष्टि ठीक ठीक है। आठवीं नौवीं भाग्य के भाव पर, लाभ के भाव पर, बड़े भाई बहनों के लाभ, बड़े भाई बहनों की लाइफ में कुछ अच्छा हो सकता है, छोटे भाई बहनों की लाइफ में कुछ अच्छा हो सकता है। आपका जो सोशल सर्किल है वो बढ़ेगा, आपकी इच्छाएं बढ़ेंगी और आपकी इच्छाओं की पूर्ति भी गुरु आपकी करा के रहेंगे। जैसे ही आए, हो सकता है थोड़ा समय लगे पर होगी जरूर। अब ये बात अलग है कि भाई मीन राशि वाले तो दस बारह करोड़ बहुत सारे लोग हैं सबकी, वो डिपेंड करेगा दशा महादशा पर, पर हम सिर्फ गोचर की बात कर रहे हैं। इसके बाद धन की अगर बात करें तो धन के भाव में कई सारे ग्रह आ रहे हैं। अब देखिए तेरह तारीख तक सूर्य यहाँ पर है मेष राशि में। गुस्से का ध्यान रखना है, वाणी का ध्यान रखना है। सूर्य एक क्रूर ग्रह है और जब दूसरे, चौथे, सातवें, पांचवें में आते हैं तो हमें रिश्तों का ख्याल रखना चाहिए, उस ग्रह से संबंधित वाणी का ख्याल रखना है। चूंकि उच्च के हो रहे हैं और छठे भाव के स्वामी हैं, तो अगर आप किसी सेवा के काम में हैं, आप डॉक्टर हैं, वकील हैं, बैंक फाइनेंस से जुड़ा हुआ काम है, तब आपके लिए अच्छा रिजल्ट देने वाले हैं। अदरवाइज कोई भी पैसे से संबंधित कोई काम करना है तो थोड़ा सा सोच समझ के करना है हमको। कब तक? तेरह तारीख तक, क्योंकि चौदह तारीख को संक्रांति होने वाली है। सूर्य का रिजल्ट हो गया। पर इसके साथ साथ शुक्र बुध यहाँ पे बैठे हुए हैं। शुक्र लगभग महीने के एंड तक रहेंगे दस तारीख से, और बुध भी दस तारीख को यहाँ आ जाएंगे, है ना। तो ये लक्ष्मी नारायण योग बन गया आपके द्वितीय भाव में। लक्ष्मी नारायण योग बना है तो ये विशेषकर धन प्राप्ति के लिए एक शुभ योग है। धन की प्राप्ति किस चीज से हो सकती है? व्यापारियों के लिए बहुत बढ़िया है। जमीन से संबंधित अगर आपका कोई काम है, रियल एस्टेट से संबंधित कोई कोई आपका काम है, क्योंकि चौथे भाव का स्वामी धन में आ रहा है, तो मकान बेचना, मकान खरीदना है, मकान से संबंधित, जमीन से संबंधित कोई काम है, उसके थ्रू धन आने की यहाँ पे बड़ी संभावना बनती है। धन के बाद अगर हम भाग्य पे आ जाए, भाग्य आपका नॉर्मली साथ देगा। भाग्य का स्वामी जो है अपने आपके पहले ही भाव में आ रहा है, बहुत अच्छी बात है। पहले महीने ट्रेवल का, भाग्य के खर्च को ज्यादा दिखा रहा था। शनि के साथ भाग्य के स्वामी बैठे थे, इस बार वो राहु के साथ है। राहु पहले भाव में अच्छा करता है, बस अति से, क्योंकि दोनों ना केतु राहु अति को दिखाते हैं, अति के कारण भाग्य, भाई जैसे कहीं आपको लग रहा है फायदा है पर बहुत लालच में आ गए, बहुत गुस्से में आ गए, बहुत काम में, काम क्रोध लोभ मोह ईर्ष्या अहंकार, जब एक एक लिमिट से ज्यादा बढ़ते हैं ना तो फिर अति हो जाती है, तो अति के कारण ये नुकसान कर सकता है। अदरवाइज अगर आप समता पर रहेंगे किसी भी चीज में कि अति नहीं करेंगे तो भाग्य आपका साथ देने वाला है। यहाँ बैठ के मंगल चौथे भाव को देखकर घर, गाड़ी, भूमि, वाहन के लिए भी ठीक है, पर रिश्तों में भले ही गुरु का आशीर्वाद है, रिश्तों में थोड़ा सा आपको बोलते हैं ना कि ज्यादा पकड़ नहीं बनानी है, अपने जीवन साथी को एक स्वतंत्रता देनी है, उसको उसकी तरह जीने का अधिकार देना है। देखिए आप भी ऐसा तो है नहीं सभी को पूरी तरह से समझ पाते हो, आपसे भी गलती होती है, तो आप भी ये असंभव की चाहत क्यों कर सकते हैं कि कोई आपको पूरी तरह समझ ले। इससे बेहतर है कि अपने आप को समझने में समय हम ज्यादा लगाएं, तो रिश्तों में आपको बढ़िया रहेगा। कहीं ना कहीं रिश्ते सुधरने वाले हैं, गुरु की दृष्टि रिश्तों को सुधारने वाली है। प्रेम के मामले में भी इस गुरु का अच्छा रहेगा। प्रेम से, ज्ञान से, नॉलेज से, विजडम से स्टूडेंट्स के लिए महीना बढ़िया होने वाला है, उनका फायदा होने वाला है, क्योंकि पंचम भाव से ग्यारहवें भाव में स्वर्ण मूर्ति गुरु बैठे हुए हैं। नवम भाव पर भी गुरु की दृष्टि है और वहां पर शनि की दृष्टि भी आ रही है, जो कि एक विशेष योग बनाती है कि भाग्य में बहुत बड़ा हो सकता है, पिता की लाइफ में बहुत बड़ा हो सकता है, आपको कोई अच्छा गुरु टीचर मिल सकता है, हायर एजुकेशन आदि के लिए आप कहीं आना जाना चाहते थे तो वहां की संभावना भी बन रही है।
अब ये कब होगा? क्योंकि गुरु अभी आए ही हैं। जब इस गुरु की डिग्री आपके लग्न की डिग्री से बराबर हो जाएंगी तब होगा। अगर आपके दूसरे मतलब दूसरी राशि तृतीय भाव में, सप्तम भाव में, ग्यारहवें भाव में कोई ग्रह बैठा है और उसकी डिग्री गुरु के बराबर है अभी शुरुआत में, तो जल्दी से भी हो सकता है, डिपेंड करेगा कौन सा ग्रह बैठा है। अगर ये यहाँ पर आपके शुक्र बैठे हुए हैं कहीं पर तो धन को लाएगा ये गुरु। अगर यहाँ पर शनि बैठे हुए हैं तो आपके करियर में कुछ अच्छा करेगा। अगर यहाँ के मंगल बैठे हैं तो आपको ऊर्जा देगा। तो अल्टीमेटली एक अच्छा ही है। गुरु जहां भी जाते हैं आशीर्वाद लेके आते हैं, ब्लेसिंग लेके जाते हैं। इसी को हम देवगुरु बृहस्पति कहते हैं। अगर यहाँ कुछ बुरे योग हैं तो फिर थोड़ा सा समझने की बात होगी, पर जहां तक गोचर की बात है ऐसा कुछ नहीं दिखता है। केतु दिखते हैं यहाँ पर, पर केतु स्पिरिचुअलिटी के ग्रह हैं, अध्यात्म के ग्रह हैं। ये जरूर कह रहे हैं कि थोड़ा सा ना आ, रिश्तों में, व्यापार में दूसरे को भी आपको एक चांस देना है। जैसे बोलते हैं ना कि गुल्लक भी जब तक फूटती नहीं है ना, जब तक टूटती नहीं है, तो उसको ऐसा लगता है कि जो उसके अंदर जो पैसे हैं ना वो उसी के हैं, उसके अंदर जो धन छिपा है वो उसी का है, पर ऐसा होता नहीं है। ऐसे व्यक्ति भी हर चीज को अपना समझ के चलता है और यहाँ उससे ना गलती हो जाती है। चलिए अब इसके बाद हम बातें करते हैं त्योहारों की। त्योहार कैसे रहेंगे आपके, व्रत कौन कौन से हैं इस महीने में। तो देखिए दस तारीख की अक्षय तृतीया है, शुक्रवार के लक्ष्मी के दिन के दिन चल रही है। इस दिन लोग सोना वगैरह खरीदते हैं और किसी काम की शुरुआत के लिए काफी शुभ दिन जो है वो रहता है ये। आठ तारीख की बैसाख की अमावस्या है, बुधवार के दिन पड़ेगी। छह तारीख की शिवरात्रि है। पांच तारीख का और बीस तारीख का प्रदोष है। ओम नमः शिवाय, ओम नमो नारायणाय। दो तारीख की वर्णोत्थनी जो है वो आपकी एकादशी है शनिवार के दिन, और उन्नीस तारीख की मोहिनी एकादशी है। जो भगवान हरि विष्णु के भक्त हैं उनके लिए बहुत महत्वपूर्ण ये तिथियां हैं। तेईस तारीख को बैसाख की पूर्णिमा है, छब्बीस को संकष्टी है, चौदह तारीख को वृषभ संक्रांति है। सूर्य जो है ना वृषभ में पहुंच जाएंगे चौदह तारीख को। सूर्य का यहाँ आना, छठे भाव का तृतीय भाव में आना अपने आप में ठीक है। तृतीय भाव में सूर्य का गोचर अच्छा रहता है, और जब गुरु सूर्य मिलते हैं तो कहीं ना कहीं फेम को दिखाता है, नाम को दिखाता है। गोचर में भी इनका मिलना अच्छी बात है। तो चौदह तारीख को आप कह रहे हो वृषभ संक्रांति है जैसे, तो चौदह के बाद चीजें थोड़ा बेहतरी की तरफ ही जाने वाली हैं, क्योंकि उस दिन क्या होगा, गुरु फिर एक महीने तक सूर्य का भी साथ मिलेगा जो चमकाता है किसको, जो ज्ञान के रास्ते पर चलता है, जो धर्म के रास्ते पर चलता है, जो अपने गुरुओं का आदर करता है, बड़ों की रेस्पेक्ट करता है। खैर इसी के साथ मैं इस वीडियो को समाप्त करता हूं। मुझे आशा है आपको पसंद आया होगा। नेक्स्ट वीडियो तक अपना ख्याल रखें, सभी का ख्याल रखें। नमस्कार, धन्यवाद।